नमस्कार। 7 दिसंबर Telangana state election polling का दिन है और आज इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के गाइडलाइंस के हिसाब से आज शाम को 5 बजे कैंपेन ख़त्म होगा और उसके बाद कैंपेनिंग की इजाज़त नहीं है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, Hyderabad city में हमारे पास 15 Assembly Constituencies हैं जो पूरे हैं। उसके अलावा 4 कंस्टिट्यूएंसी कुकटपल्ली, उप्पल, एलबी नगर और राजेंद्र नगर पार्शियली हम लोग के पास हैं। और इसमें पिछले 2 महीने से हर Assembly Constituency के, के लिए हमारे तरफ से assistant commissioner of police ACP rank officer एक Nodal Officer के हैसियत से काम कर रहे हैं। Hyderabad शहर में टोटल 3911 पोलिंग स्टेशंस हैं, जो कि 1574 polling locations में डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। sensitivity के हिसाब से हम लोग 161 स्टेशंस को S1 category में रखे हैं और 334 को S2 category में रखे हैं। इसके अलावा Police Routes 426 और Static Surveillance Team, Flying Squad round the clock MCC violation को चेक करने के लिए काम कर रही है। इसके अलावा 60 quick response team QRT and 17 special striking force की टीम बनाकर भी हम लोग यूज करेंगे। और इलेक्शन के दिन 12 इंटर बॉर्डर चेक पोस्ट भी इस्टेब्लिश होगा। उसके अलावा 51 चेक पोस्ट इंटरनल एरियाज में भी रहेंगे और हमारे पास 302 लॉ एंड ऑर्डर पिकेट्स उस दिन प्लेस्ड रहेंगे। लॉ एंड ऑर्डर और ट्रैफिक पुलिस दोनों मिलकर 93 इंटरसेप्शन टीम्स, जिसका काम रहेगा अनऑथराइज्ड व्हीकल मूवमेंट को चेक करना। उसके अलावा 60 शैडो टीम्स जिस, जिसकी निगाह रहेगी ऐसे लोगों के ऊपर जिनके ऊपर अगर कुछ पोल वायलेशन का एलिगेशन लगता है तो हम लोग तुरंत एक्शन ले सकते हैं, ले सकते हैं। जहां तक सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स का सवाल है तो हम लोगों ने मिलकर 126 फ्लैग मार्च, 96 रूट मार्च और इसके अलावा 146 vehicle checkings, confidence building exercise, cordon and search, ये लोग सब पूरा मुकम्मल किए। 2 राउंड्स ऑफ ट्रेनिंग पूरे constable officers, home guard officer से लेके सीनियर ऑफिसर सभी को इलेक्शन के बारे में ऑलरेडी हो चुका है।
आप लोग को मालूम हो, होगा कि एनफोर्समेंट ड्राइव हैदराबाद शहर में इस बार अनप्रेसिडेंटेड रिकॉर्ड लेवल पे हुआ। सीजर ऑफ कैश 25 करोड़ 12 लाख रुपए से ज़्यादा का अभी तक हो चुका है। आपको मालूम होगा कि 2014 इलेक्शन में कैश सीजर केवल 12 लाख रुपए का हुआ था। उसके कंपैरिजन में अभी तक हम लोग 25 करोड़ 12 लाख रुपए का कैश सीजर किए हैं। इसके अलावा गोल्ड और silver seizure worth rupees two crore 41 lakh से ऊपर का हुआ है। अदर आइटम्स भी 1 करोड़ 28 लाख से ऊपर का हुआ। Total 4220 rowdy sheeters, bad hats और ऐसे लोग जिनके ऊपर प्रॉब्लम क्रिएट करने का शक है, उनको सिक्योरिटी सेक्शन के अंदर उनका बाउंडिंग बाइंडिंग ओवर हुआ। हैदराबाद में सभी सब इंस्पेक्टर्स और उनके ऊपर के ऑफिसर्स के पास इलेक्ट्रॉनिक पैड है, जिसके जिसमें ई पेटी केस बुक, बुक करने का सॉफ्टवेयर भी है। उसके तहत हम लोगों ने मोर देन 13,500 ई पेटी केसेस बुक किए। आपको यह भी जानकर खुशी होगी कि टोटल 2858 वारंट्स का एग्जीक्यूशन हुआ, जिसमें एडिशनल सीपी क्राइम के तरफ से जो स्पेशल इंटर स्टेट टीम बनी थी, जिसमें कि महाराष्ट्र, गुजरात, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल के बहुत वारंट्स पेंडिंग थे, उसका भी एग्जीक्यूशन हुआ है। टोटल 4586 वेपन डिपॉजिट्स हुए, जिसमें कुछ लोगों को एग्जेम्पशन भी मिला, जैसे army officers, retired government servants, National Rifle Association के members, bank guards, income tax department और इस तरह के लोगों। हैदराबाद शहर में पोलिंग के समय सिटी पुलिस और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स सब मिलाकर लगभग 17,000 से ऊपर फोर्स का डिप्लॉयमेंट फोर्स का डिप्लॉयमेंट होगा, जिसमें बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, सशस्त्र सीमा बल, rapid action force, UP PAC, Kerala IR battalion, ये लोग की करीब 22 कंपनीज ऑलरेडी हम लोगों के पास आ चुकी है। जैसा कि आप जानते हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के गाइडलाइंस के हिसाब से पोल पोलिंग डे यानी सेवन दिसंबर को 100 मीटर रेडियस, हर पोलिंग स्टेशन के 100 मीटर रेडियस के अंदर कोई पीएसओ अलाउड नहीं है, कोई आदमी व्हीकल के साथ नहीं आ सकता है, उसके अंदर किसी तरह की कैनवासिंग की इजाज़त नहीं है, सेलफोन की भी इजाज़त नहीं है, loud speaker is also not allowed. तो मैं सभी पब्लिक से अपील करता हूं कि जो लोग वोटिंग के लिए उस दिन आए सेवन दिसंबर को, तो 100 मीटर रेडियस के अंदर सेलफोन लेकर नहीं जाएं। उसके अलावा 200 मीटर्स का जो रेडियस है, वहां पे कैंडिडेट के तरफ से एक टेबल और दो चेयर लग सकता है, लेकिन उसमें शामियाना और टेंट का परमिशन नहीं है।
इसके अलावा व्हीकल रिस्ट्रिक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप जानते हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के गाइडलाइंस के मुताबिक हर कैंडिडेट को केवल एक गाड़ी की इजाज़त है, उसके इलेक्शन एजेंट को एक गाड़ी की इजाज़त है और उसके वर्कर्स के लिए एक गाड़ी जिसमें पांच लोग से ज़्यादा नहीं बैठे, बस केवल यही तीन गाड़ियों की इजाज़त है। और ये जो परमिशन है उसको गाड़ी के विंड स्क्रीन पे आगे पेस्ट करना है। जो इसेंशियल सर्विसेज हैं जैसे ambulance, hospital, milk carrier, water tanker, electricity department और जो रेगुलर आरटीसी बसेज है पॉइंट टू पॉइंट, उनको, उनको फुल फ्रीडम है, उनकी सर्विसेज में किसी तरह की रुकावट या ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आएगी। Thank you so much.